मैं पिलुआ थाने से सब इंस्पेक्टर विनोद कुमार बोल रहा हूँ और आपके ऊपर 420 में केस दर्ज हुआ है कि आपने लोन पे नहीं किया है, ठीक है? तो आप थाने में आके मिलिए, नहीं तो हमें आना पड़ेगा मजबूरन। तो दोस्तों, इस तरह की कॉल्स काफ़ी लोगों के पास जा रही है जो लोग लोन पे नहीं कर पा रहे हैं, जो लोन DEFAULTERS हैं। आखिर कितना सच है इस बात में कि क्या इस तरह से थाने से फ़ोन आ सकता है, क्या 420 में केस दर्ज हो सकता है? अगर आप जानना चाहते हो क्या है RBI की गाइडलाइंस, क्या कहता है RBI, देख लो ये पूरा वीडियो, आपको पूरी बात समझ में आ जाएगी। अगर आप लोन डिफॉल्टर हैं, आपने किसी बैंक या एनबीएफसी से लोन लिया है, तो आपके ऊपर RBI की गाइडलाइंस के अनुसार 419 420 में होगा Criminal Case. जी हां दोस्तों, बिल्कुल सही सुनना है, आपका दिमाग खराब हो रहा होगा, ऐसे कैसे हो सकता है, RBI ने यह कब कहा? तो पूरी जानकारी मैं आपको देने वाला हूं, लेकिन आपको ये वीडियो लास्ट तक देखना होगा। मैं ऐसा क्यों कह रहा हूं, आपको लग रहा होगा यार ऐसा तो होता ही नहीं है, आप ही मना करते हो कि यार ऐसा होता ही नहीं है, कोई केस वगैरह होता ही नहीं है, RBI की गाइडलाइंस ये कब से आ गई? तो मैं वही तो बता रहा हूं, नया साल शुरू हुआ है इसीलिए मैं आपको जानकारी दे रहा हूं। तो आपको ये वीडियो लास्ट तक देखना जरूरी है। अगर आपने किसी भी लोन है बैंक से, किसी भी ऐसे लेंडर से लोन लिया जो लोन प्रोवाइड करता है, तो आप उसका लोन पे नहीं कर रहे हो, तो वो आपके ऊपर 419 420 में केस कर सकता है। जी हाँ दोस्तों, बिल्कुल सही सुन रहे हैं। मैं आपको इसके बारे में पूरी बारीकी से बताऊंगा, लेकिन आपको क्या करना है, आपको सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब करना है, बेल आइकन को प्रेस करना है, ताकि मेरी किसी भी वीडियो का नोटिफिकेशन आपको समय से मिल सके। दोस्तों सबसे पहले तो ये समझ लेते हैं कि आखिर Criminal Case होता क्या है, बाकी की बात हम बाद में समझेंगे। RBI की गाइडलाइंस क्या है क्या नहीं है, ये इन्होंने क्यों बोला। Criminal Case वो होता है जैसे मान लीजिए कि मैं अपनी फोर व्हीलर से या अपनी बाइक से मैं कहीं जा रहा हूं और कहीं पे कोई बदमाश आ गया, कोई गुंडा आ गया, उसने मेरे कनपटी बंदूक लगा दी और मेरे से या तो मेरी गाड़ी लूट ली या मेरे से पैसा ले लिए, हाथापाई हुई, छीना झपटी हुई, उसने मेरे दो मुक्के मारे, मैंने उसके दो मुक्के मारे मारे, ऐसे करते करते मतलब उसने मुझे लूट लिया। तो ये Criminal Case में आता है, क्रिमिनल एक्टिविटी में आता है, क्योंकि उसने मेरे साथ अपराध किया है, गलत मंशा से मेरे पास आया था और मेरे को लूट लाट के चला गया। यह ऐसा भी हो सकता है कि किसी ने मेरे को कॉल किया और मुझे कोई लालच दिया कि आपकी लॉटरी लग गई है या कुछ भी हो गया है, आप जो है अपना ओटीपी दे दीजिए। उसने मेरे फ़ोन पे ओटीपी भेजा, मैंने ओटीपी दे दिया और मेरे खाते से पूरे पैसे उड़ गए। फ़ोन पे के माध्यम से, गूगल पे के माध्यम से, किसी माध्यम से उसने पैसे उड़ा दिए। तो उसने कहा कुछ और कुछ, मतलब मेरे पैसे उड़ गए, जो उसने कहा था वो नहीं हुआ, मतलब मेरे संग धोखा हुआ। ये भी क्रिमिनल एक्टिविटी में आता है। मतलब क्रिमिनल एक्टिविटी, Criminal Case क्या होता है? क्राइम, अपराध, अपराध करना, जानबूझ के वो कर रहा है अपराध, अपराध जानबूझ के ही किया जाता है। वो पहले से प्लानिंग करता है कि आज मैं चोरी करनी है चोरी करूंगा, मर्डर करना है मर्डर करूंगा, रेप करना है रेप करना है। कोई धोखे से नहीं होता है, बहुत कम होता है कि धोखे से कोई अपराध हो गया हो, नहीं तो ज्यादातर जो केस होते हैं वो जानबूझ के ही किया जाता है। मतलब अपराध की श्रेणी में जो चीज आ रही है वो क्रिमिनल एक्टिविटी होती है। अब हम बात करते हैं लोन की। क्या लोन डिफॉल्टर जितने भी हैं, जिन्होंने लोन नहीं चुकाया, उनके ऊपर Criminal Case हो सकता है?
देखिए, उनके ऊपर Criminal Case नहीं हो सकता है। अरे भाई क्यों नहीं हो सकता, आप उसको समझिएगा विस्तार से, वीडियो को लास्ट तक देखना कि आपने किसी भी लोन ऐप में, बैंक में, कहीं भी आपने लोन के लिए अप्लाई किया, आपने अपना आधार दिया, पैन दिया, बैंक का स्टेटमेंट दिया, सैलरी स्लिप दी, अपनी सेल्फी दी, फोटो दिया, सब कुछ दिया। मतलब आप उस प्रोसीजर को अपना रहे हो जो बैंक का है, जो आरबीआई के गाइडलाइंस बोलती है, आप उसको अपना रहे हो। तो यहां पे आपने कोई क्राइम नहीं किया है। जो आरबीआई की गाइडलाइंस है, जो लोन देने का प्रोसेस है, जो कागज लेने हैं, वही कागज आप दे रहे हो और लोन ले रहे हो, ठीक है ना, बराबर है। यहां पे मक्कारी कौन करता है, मक्कारी कौन करता है, इस बात को मक्कारी करता है रिकवरी एजेंट। रिकवरी एजेंट क्या करेगा कि आपसे आपके डॉक्यूमेंट ले लेगा, ठीक है ना। तो आपके डॉक्यूमेंट लेने के बाद क्या करेगा वो, कुछ रिकवरी एजेंट इतने मक्कार होते हैं कि आपके डॉक्यूमेंट ले लिया और किसी कंपनी के नाम पे या किसी और के नाम पे लोन आपका चालू कर दिया, ठीक है ना। मतलब क्या होगा कि आपने अपने डॉक्यूमेंट दे दिए, लोन कोई और ले, ले लिए बैठा है और चुकाना आपको पड़ रहा है और बैंक आपको पकड़ रहा है बाद में। अब आपका दिमाग खराब हो रहा है अगर ऐसा केस होता है आपके संग, तो ऐसे में बैंक कहेगा कि तुमने फ्रॉड किया है, तो बैंक आपके ऊपर 419 420 में केस कर देगा, ठीक है ना। अब यहां पे बहुत से लोग ऐसे व्यक्ति हैं जिन्होंने लोन तो ले लिया है लेकिन चुका नहीं पा रहे, लेकिन उनके पास बराबर एसडीएम के, डीएम के या एसएसपी के कॉल आते हैं, वकीलों की कॉल आती है, थाने से कॉल आती है। वो सब झूठी होती है क्योंकि वो रिकवरी एजेंट ही होते हैं जो खुद से कॉल करते हैं, खुद ही डीएम बन जाते हैं, खुद ही थाने से बन के कॉल करते हैं। और सबसे अच्छी बात, इनको इतनी नॉलेज हो गई है कि लगता सच में कि सच में थाने से कॉल आया है। कभी आपका ऐसा ऐसा लोन चल रहा था और आपके यहाँ कोई रिपोर्ट आई है, आप जो है तो यहाँ थाने में आके मिलिए, बातचीत करिए, बंदा डर जाता है क्योंकि उनके पास कंपनी द्वारा प्रोवाइड सारी डिटेल्स होती हैं ऑलरेडी, वो फोन नंबर पे कॉल करते हैं और परेशान करते हैं, ठीक है ना। अब ये जितना भी काम होता है ना वो रिकवरी एजेंट ही करता है। रिकवरी एजेंट की कोई औकात नहीं होती है। रिकवरी एजेंट को 18 से 20 हजार रुपए मिलते हैं, ठीक है ना, और एक टारगेट फिक्स कर देते हैं कि भैया आपको 200, 250, 300, 400, 500 जो भी टारगेट है कि आपको इतना लोगों का लोन जो है वसूलना है, इनसे पैसा लेना है, लोन का रिकवर करवाना है आपको, ठीक है ना, इनसे पैसा वसूलो। अगर मान लीजिए कि उसके पास कम से कम 400 लोग हैं, 400 बहुत हो गए, मैं कह रहा हूं महीने में अगर वो 200 का टारगेट पकड़ चल रहा कि मैं कि मुझे 200 लोगों से लोन रिकवर करना है, पैसा लेना है। अब मान लीजिए 200 में से कुछ बंदे ऐसे हैं कि 50 लोग दे रहे हैं और बाकी 150 लोग नहीं दे रहे हैं। ज्यादातर ज्यादातर लोग क्या होता है, फाइनेंशियल कंडीशन की वजह से उनका क्या होता है कि वो लोन नहीं देते हैं। कोई बीमार पड़ गया, किसी की जॉब छूट गई, व्यापार टूट गया, घर में शादी कर दी, वो जरूरी काम कर दिया, कुछ भी कोई प्रॉब्लम आ गई, वो ईएमआई पे नहीं कर पाते हैं। तो इसीलिए क्या होता है कि लोन ना पे करने वालों की संख्या ज्यादा होती है, तो ये लोग खुद से कॉल करते हैं, एसडीएम बन जाते हैं, वकील बन जाते हैं, पुलिस बन जाते हैं, ठीक है ना। अब मान लीजिए अगर ये लोग आपके ऊपर Criminal Case करते हैं, पहली बात तो होता नहीं है, और उन्होंने चलो कोई केस ठोका भी, वैसे इनका Criminal Case नहीं होता है, लोन का सिविल में केस जाता है, हमेशा ध्यान रखना। लोन के मैटर में अगर कोई बात होती है तो वो कोर्ट में मैटर जाएगा, इसका पुलिस से कोई मतलब नहीं होता है, इस बात का ध्यान रखें। मान लीजिए एक 15 से बीस हजार रुपए तनख्वाह लेने वाला एक एजेंट डेढ़ सौ लोगों से रिकवर कैसे करवाएगा? वो या तो वकील बनेगा या एसपी बनेगा या जिले का डीएम बनेगा, कुछ तो बनेगा ना, तभी तो रिकवर करेगा मेरे भाई। थर्ड पार्टी बंदे होते हैं ये, ये बैंक से नियुक्त नहीं होते हैं एकदम, मतलब कि बैंक ने ऐसे मतलब सरकारी नौकरी पर रख लिया, ऐसा नहीं होता। ये प्राइवेट होते हैं, रखता बैंक ही है, बैंक ही पैसे देता है कि भैया इतना टारगेट है, इतना पैसे वसूल रहा हूँ, आपको इतनी तनख्वाह दे देंगे, इतना कमीशन दे देंगे। ये सब चीजें चलती हैं बैंकों में, ठीक है। अब वो रिकवरी एजेंट मान लीजिए डेढ़ सौ लोगों को अगर नोटिस भेजता है कि चलो ठीक है, वकील की तरफ से वो नोटिस भेज रहा है, अगर एक नोटिस पे अगर मान लीजिए पचास रुपए का भी खर्चा आ रहा है, ठीक है ना, तो आप डेढ़ सौ गुना पचास कर लीजिए तो लगभग साढ़े सात हजार रुपए रिकवरी एजेंट जो है ना सिर्फ नोटिस पे खर्च कर रहा है। अब एक बात बताइए, इतना उसके पास तो पैसा है नहीं कि वो साढ़े सात हजार रुपए जो है खर्च करे, ठीक है ना। तो क्या होता है ना कि भाई वो नोटिस वगैरह नहीं भेजते हैं, सिर्फ धमकी देते हैं कि हम वकील बोल रहे हैं, कि हम एसबीआई ऑफिस से बोल रहे हैं, कि ये कर रहे हैं, कि वो कर रहे हैं। नोटिस जाता है लेकिन कुछ ही लोगों को भेजते हैं नोटिस, हर किसी को नोटिस भी नहीं भेजते ये लोग। अरे इतना पैसा कहाँ से लाएंगे यार, दो चार हज़ार का लोन है, ठीक है ना, नोटिस में सारा पैसा चला जाएगा। दो हज़ार का तीन हज़ार का लोन लिया है, कितने नोटिस लगाओगे, कितने लोग हैं, अगर ये सारे के सारे लोगों पे केस करेंगे, कोर्ट में जाएंगे, कितने वकील लाएंगे, कितना खर्चा झेलेंगे। तो इसीलिए क्या करते हैं कि ये जो रिकवरी एजेंट होते हैं ना, इनको रखा जाता है, इनको गाली गलौज करने के लिए, सारा काम करने के लिए रखा जाता है। और सीधे बोलते हैं Criminal Case होगा, Criminal Case का बड़ा ही धमकी देते हैं। यही लोग Criminal Case करवाते हैं कि 410 में हो गया, कि 420 में हो गया, अगर आप पे नहीं करोगे तो ऐसा हो जाएगा, वैसा जाएगा। बिल्कुल डरने की जरूरत नहीं है, यहाँ पे पुलिस का कोई मतलब नहीं है। पुलिस का काम होता है शांति व्यवस्था बनाए रखना, पुलिस का काम नहीं है कि आप रिकवरी एजेंट बन के जाओ और लोन की वसूली करो। पुलिस कब इन्वॉल्व होती है ये भी समझ लो। पुलिस इन्वॉल्व तब होती है कि आपने कोई फर्जी डॉक्यूमेंट जैसे आधार कार्ड, पैन कार्ड लगा दिया, तब लोन के लिए अप्लाई कर रहे हो, ठीक है। तो ऐसे में अगर बैंक या किसी लोन ऐप वाले को जो आपको लोन दे रहा है उसको पता चला, अरे यार ये तो FRAUD CASE का आधार कार्ड या पैन कार्ड फ्रॉड लगा हुआ है, या उस पर दो दो पैन कार्ड है, ये दूसरे पैन कार्ड का यूज करके लोन ले रहा है, कुछ भी, तो ऐसे में आपके ऊपर वो 420 या 419 जो भी धारा होती है उनमें केस दर्ज कर देगा, ठीक है ना। तो मतलब जब कोई कंप्लेंट करेगा बैंक तभी आपके ऊपर वो कंप्लेंट होगी। अगर मान लीजिए कि बैंक नहीं करता तो नहीं होने वाली है, बैंक ही तो करेगा। अब ये रिकवरी एजेंट अपने ही मन से सारे काम करते हैं। अरे भैया ये दल्ले होते हैं रिकवरी एजेंट। देखिए कुछ रिकवरी एजेंट अच्छे भी होते हैं, ठीक है ना, मतलब अच्छे कम संख्या है इनकी और बिगड़ने वालों की खराब की ज्यादा संख्या है, ठीक है ना। तो यहां पे ये मान के चलिए दस परसेंट रिकवरी एजेंट ऐसे होते हैं जो पार्ट टाइम जॉब करते हैं, वो यही काम करते हैं। उन वो जो पार्ट टाइम करते हैं ना, वो ज़्यादा गुंडागर्दी करते हैं। उन्हें लोन की वसूली हो गई ठीक, नहीं तो कोई बात नहीं, ज़्यादा गुंडागर्दी वही करते हैं क्योंकि उनकी परमानेंट नौकरी नहीं होती है। और कुछ ऐसे होते हैं जिनकी परमानेंट नौकरी हो जाती है, कुछ दिनों बाद उनका हिस्सा किताब अच्छा होता है तो वो अच्छे से बात करते हैं। तो यहाँ पे Criminal Case ये लोग नहीं कर सकते, ये लोग ही खुद से कॉल करके, खुद से ही सब कुछ बन के कॉल करते हैं, परेशान करते हैं कि RBI के गाइडलाइंस के अनुसार आपने ये समय से पे नहीं किया है, ईएमआई नहीं दी है, लोन नहीं चुकाया, तो आपके ऊपर Criminal Case होगा। और सामने वाला बंदा डर जाता है क्योंकि उसे पता है कि भाई मैं गलती किए बैठा हूँ, मैं लोन नहीं पे कर पाया इस महीने, तो वो डर जाता है। उसको किसी कानून की जानकारी नहीं होती और वो डर जाता है। तो यहाँ पे आपको बिल्कुल भी नहीं डरना। 2023 में अगर ऐसा कोई कांड हो रहा है, कोई आपको परेशान कर रहा है, बिल्कुल डरने की जरूरत नहीं है। पहली बात बस ये आपको नोटिस ही भेजेंगे, आपको कानूनी तौर पर धमकी दे सकते हैं कि हम कोर्ट केस करेंगे, कोर्ट केस करेंगे। आपके पास नोटिस भी आएगा, वो भी जेन्युइन होगा, धमकी ही देंगे, लेकिन आपके ऊपर केस नहीं करेंगे। पिचानवे परसेंट यही होता है। अगर केस करेंगे ना तो आज के टाइम में ना जितने लोग लोन लेते हैं ना, सब के सब कोर्ट में पड़े होते हैं, कोर्ट में केस चल रहा होता, कि कोर्ट का प्रोसेस बहुत लंबा होता है इसी वजह से, ठीक है। तो ये जितने भी रिकवरी एजेंट है ना, ये RBI का नाम लेंगे, एसडीएम का नाम लेंगे या वकील का नाम लेंगे, कुछ भी बोलेंगे, आपको उनकी बात नहीं माननी है। उनसे सीधे कहना है कि भैया मैं लोन पे नहीं कर पा रहा हूँ, तो आप बेफिक्र होकर मुझे नोटिस भेजें, मैं कोर्ट में जवाब दूंगा, बात खत्म हो गई। कहना तू पुलिस में रिपोर्ट कर या आईजी के यहाँ जा या डीएम के यहाँ जा, एसपी के यहाँ जा, मुझे घंटा फर्क नहीं पड़ता। ये दल्ले होते हैं, ये अपनी बीस पंद्रह हज़ार की नौकरी के लिए कुछ भी कर सकते हैं, किसी भी गंदी हालात पे, किसी भी बदतमीजी पे उतर सकते हैं। कुछ रिकवरी एजेंट ठीक ठाक होते हैं, लेकिन ज़्यादातर एक रिकवरी एजेंट शब्द एक गाली की तरह हो गया है। अगर रिकवरी एजेंट कहो ना तो सीधे मुंह से गाली ही निकलती है लोगों के, अरे यार वो साले ऐसे होते हैं कि वैसे होते हैं कि ऐसे होते हैं। तो यहाँ पे RBI की गाइडलाइंस के अनुसार ऐसा कुछ भी नहीं है कि जो लोन डिफॉल्ट करेगा, लोन पे नहीं करेगा, उसके ऊपर 419 या 420 में केस हो जाएगा। ये रिकवरी एजेंट खुद ही बनाते हैं, सारा काम खुद ही करते हैं। अगर आपने सारे डॉक्यूमेंट सही से दिए हैं, आधार दिया है, पैन कार्ड दिया है, आप नंबर एक में काम कर रहे हो, तो आपको डरने की जरूरत क्या है? आपके ऊपर किसी की हिम्मत नहीं कि आपके ऊपर कोई Criminal Case कर दे। Criminal Case का मतलब होता है अपराध। आपने अपराध नहीं किया, आपने लोन लिया है और लोन उसी तरीके से लिया है जो भारतीय कानून कहता है, जो RBI का कानून है, RBI के जो नियम बोलते हैं, आपने उसी प्रकार से लोन लिया है, कोई आपने गलत तरीके से लोन नहीं लिया है। तो उनका भी कायदा बनता है बैंक वालों का, जो जब लोन वसूलने आए उनके एजेंट या कोई भी, तो वो भी कायदे से लोन मांगे जो RBI की गाइडलाइंस बोलती हैं कि भैया अगर हम लोन पे नहीं करना है तो आप नोटिस दो, हमें कोर्ट में लेके जाओ। ये नियम है, कोर्ट में लेके जाओ अगर जो बंदा लोन पे नहीं कर रहा है। ये थोड़ी नहीं गाली दो, उसी कॉन्टेक्ट को हैक करो, ऐसा ऐसा कुछ भी नहीं है, ठीक है ना। तो ये रिकवरी एजेंट ही सारे काम करते हैं, इनसे बचकर इस तरह के अगर ये अब्बा उड़ाते हैं कि 419 में केस हो जाएगा, 420 में केस हो जाएगा, थाने से बोल रहा हूँ यहाँ आ जाओ, एसडीएम बोल रहा हूँ, ऐसा कर रहा हूँ, कुछ भी नहीं है, सब फालतू की चीज़ें, बिल्कुल यकीन मत करना। RBI की ऐसी कोई गाइडलाइंस नहीं है। कुछ जगह ये अफवाह चल रही थी कि 2023 में RBI की न्यू गाइडलाइंस की लोन DEFAULTERS पे होगा Criminal Case, तो ये टोटली बकवास है, इस बात को बिल्कुल भी सत्य मत मानना, ठीक है ना। तो मुझे उम्मीद है कि जो मैं आपको कहना चाह रहा हूं वो आप समझ गए होंगे कि लोन DEFAULTERS जो होते हैं उन पे कभी भी Criminal Case नहीं होता है इतनी आसानी से। किस कंडीशन पे होता है कि अगर आपने बैंक के साथ कुछ झूठ छिपाया, कोई धोखाधड़ी बैंक के साथ किया, आपने कोई Aadhaar card, PAN card, bank का स्टेटमेंट गलत लगा के लोन ले लिया है, इस तरह का मतलब कोई गलत इरादे से आप लोन ले रहे हो, अब पकड़ में आ जाता है तो बैंक आपके ऊपर फ्रॉड का केस कर सकता है। लेकिन बीच में जो रिकवरी एजेंट होते हैं वो आपको हर बात पे कानून को लेकर डराते रहेंगे, जेल हो जाएगी, ये हो जाएगा, वो हो जाएगा, ऐसा हो जाएगा, तो आपको उससे बिल्कुल भी नहीं डरना है। उम्मीद है कि आप पूरी बात समझ गए होंगे। अगर समझ गए होंगे तो आप वीडियो को लाइक कर दें और कमेंट करके बताएं क्या आप ऐसी चीज़ों को फेस कर रहे हैं, कोई कंपनी, कोई बैंक, उनकी एजेंट आपको परेशान कर रहे हैं, मुझे बताना उनका, आप एक वीडियो क्लिप बना लें, कोई भी सबूत उनका है तो मेरे पास ला दो, मैं उसको अपने चैनल पे ला के पूरा एक्सपोज कर दूंगा, उनकी फाड़ कर दूंगा, चाहे कोई लोन ऐप हो गई, चाहे रजिस्टर्ड हो, चाहे गैर रजिस्टर्ड हो, चाहे फर्जी हो, चाहे कैसी भी हो, सबकी सील के रख दूंगा, आप टेंशन मत लेना, ठीक है ना। और जो आपके अधिकार है उनको जानो, ठीक है ना। लोन DEFAULTERS पे कभी भी जिन्होंने लोन नहीं चुका रहा है या नहीं चुका पा रहे हैं, कोई दिक्कत नहीं है, कभी भी पुलिस का हस्तक्षेप, कोई भी 419 420 में कभी कोई केस नहीं होता है, वो सीधे सिविल कोर्ट में केस चलता है और वो थोड़ा टाइम, टाइम भी चलता है, उसमें आपको बार बार जाना पड़ेगा, ठीक है। अपना पक्ष रखो, बैंक अपना पक्ष रखेगा, बस यही सिलसिला चलता रहेगा 2 साल, 3 साल, 4 साल, 5 साल तक का। ऐसा नहीं है कि जेल हो जाएगी एकदम, ऐसा भी नहीं होगा, टेंशन मत लो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो और दोस्तों बाकी का अगर आप मुझसे बात करना चाहते हो तो इस तरह से आप मुझसे कॉल फोन पर डायरेक्टली बात भी कर सकते हैं अगर आपकी कोई भी लोन से संबंधित समस्या है, ठीक है। तो बाकी का आप दोस्तों मैं चलता हूँ, जाने से पहले हमेशा की तरह चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि मेरी किसी भी वीडियो का नोटिफिकेशन आपको समय से मिल सके। तो मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में किसी नेक्स्ट टॉपिक में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, सत्यमेव जयते।